नमाश्कार तो मेरा मंकीत कुपता है मैं दिल्ली से हूँ सर मैंने ये रियल का अनुटमार उनस मार्च को पठेश किया था है जिस दिन मैंने ये पठेश किया था उस मिने इसे open किया उन्नी स्मार्च को उसके बाद इस है इस जुसको मैंने फिरीज में रख दिया पर 21 तुट्री मार्च को मॉर्निंग में मैं जो स्को जब ओपन किया तो इसमें से बहुत जादा गंदी इसमेल आ रही थी तो मैंने इसका इंडिकेशन पड़ा उसमें लिखा हुआ था कि ओपन करने के फाइब डेस के अंदर आपको इसे खतम करना है लेकिन यह मैंने एक दिन छोड़कर दूसरे दिन यूज किया मतलब तीसरे दिन तो इसमें इस तरह की कंप्लेन आने तो मैंने फर्स्ट कंप्लेन करी थी 21 मार्च 2018 चार बज के 36 मिनट पर सामको तो मेरी कंप्लेन दर्ज हो गई और मेरी आपके एक्जग्यूटिव से रियल वालों की और डावर इंडिया के एक्जग्यूटिव से 9 मिनट 35 सेकंड बात हुई जिसमें कि मुझे उन्होंने 22 गंटे के अंदर इस पर कारवाई होगी और आपका पीस रिप्लेस करके दे दिया जाएगा वट सर मुझे कोई रिस्पॉंस डावर इंडिया की तरफ से नहीं मिला उसके बाद मैंने 25 मार्च को फिर फॉन गिया चार बज के तीन मिनट पर और मेरी दो मिनट 8 सेकंड बात तो सर मैं बेट करा उसके बाद दो तिन दिन फिर उसके बाद मेरी 27 को फिर मैंने फोन किया सामको पांच बचके 11 मिनट पे उस टेम मेरी 10 मिनट बार थी मिस्टर प्रतिक से तो प्रतिक जी ने सारी इंफॉमेशन दुवारा ली जो कि मैं तीसरी बार दे रहा था उनको और उसमें उन्होंने सारा कुछा MRP और इसका MRP कितना था और वैच नंबर क्या था कब पर्चेज किया कब ओपन किया और कितने दिन में इसमें लाने लगी तो सेम वही 125 साल पुरानी कंपनी का सेम वही बाइदा कि दो दिन के अंदर कादरवई होगी मैं एक आम आदमी बेट करने लगा सौचने लगा सायद कुछ यह लोग करें क्यों कितनी बड़ी कंपनी इतना वड़ा नाम है लेकिन मुझे कोई फायदा नहीं मिला और 29 के बाद 27 के बाद मैंने फिर 29 को मॉर्णिंग में 10 बच कर 3 मिन कादरवाइक की जाएगी और आपका जो जू से अनर फिलेवर वह एक्सचेंज कर दिया जाएगा तो मैंने ठीक है फिर मैंने बेट किया उसके बाद कोई रिस्पॉंस नहीं आया तो फिर मैंने फाइनली 3 अप्रेल को एक फॉन दुबारा किया 11 बच के क्यामरा मिनट पर और जिसमें के मेरी सत्रे मिनट तेई सेकेंड वाद रही इनी के एक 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 से तो सीम वही प्रोसेस सेम वही सामतुना वाट कोई रिस्पॉंस मुझे अभी तक नहीं मिला है आज यह मैं वीडियो बना रहा हूँ 6 अप्रेल 2018 सामके 7 बच के 15 मिनट पर मैंने कंप्लेंट 25 मार्च को करी थी आज 7 अप्रेल है तो सर लगवग लगवग 17 से 18 दिन वीद गए हैं लेकिन इस 125 साल फुरानी कंपनी से कोई रिस्पॉंस नहीं मिला Sir मेरा कहना यह नहीं है कि 1009 ओरवचा पीश से उसके लिए में तती जद्धोजायद कर रहा हूँ मेरा कहना यह है कि आद्मी रियल का कोई भी जूस ट्टेस करता है तो वो अपनी हेल्थ के लिए पर्चेश करता है ना कि इसके टेस्ट और सौध के लिए same process same उसी तरीके से मैंने इसको खरीदा लेकिन मुझे धोका मिला company से अभी तक कोई response नहीं मिला है मुझे मेरी कोई ऐसी intention नहीं है कि मैं real और डावर इंडिया को बदनाम कर रहा हूँ मैं बस ये information डावर इंडिया को देना चाह रहा हूँ कि आपके जो executive बैठे हुए है जो आपकी हरारी की बैठी हुई है जो आपकी sales team बैठी हुई है जो आपकी back office में बैठी हुए है उन पे जो भी कोई आप लोग काम दे रहे हो वो काम proper customer hand तक नहीं पहुँच रहा है आप इतनी field force लगाके एक sales team तयार करी है एक आपने back office तयार किया है जहां पे कि आम जनता की सिकायत को सुना जा सके और उस पे कार्रेवाई हो सके लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा है तो मैं बस डावर इंडिया के कान खोलना चाहता हूं कि आपने जो भी executive hire किये हैं वो आपका काम proper करके नहीं दे रहे हैं कि रही बात quality की तो मैं satisfy नहीं हूं इस टाइम रियल के अनार फिलेवर से पहले भी पिछले मैं दस बारा साल से कम से कम रियल का जूस परचेश रेगुलर करी रहे हैं हम लोग लेकिन आज तक कैसी complaint नहीं आई लेकिन इस बार complaint आई तो उसका कोई solution नहीं निकला तो सर मैंने यह detail note करी है जब जब मैंने phone किया है यह मेरी copy पर लिखा हुआ है पूरा जो कि मेरा complaint नंबर है यह दो executive के मेरे phone नाम याद है प्रतिक और मनीना और यह यह date थी जब जब मैंने जितनी इतनी बाट करी है यह सारी detail है मेरे पास और सर मेरी executive हों से जो भी बात हुई है मैंने उसे record भी करा हुआ है सारी recording मेरे पास है बस मैं डावर इंडिया और रियल से यह दर्कास्त करूंगा कि कभी इस तरह की कोई problem अना आए उसके कारवाई किये जाए मैं इस juice को destroy कर दा हूँ फैक रहा हूँ आज के बाद 7 अप्रेल 2018 सामको 7 बचके 20 मिनट आज के बाद मैं कभी आपकी executive को complain नहीं करूँगा मुझे आप से satisfactory reply नहीं मिला है मैं इसको social media पर डाल रहा हूँ अगर मेरे से कोई ट्रटी या गलती हुई हो तो उसको माफ करने की कृपा करें धन्यवाद